नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं एसएससी सीजीएल की एग्जामिनेशन सिटी के बारे में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि एसएससी सीजीएल की एग्जामिनेशन सिटी आप किस प्रकार से देखेंगे। आपको बता दें, सेंट्रल रीजन की भी एग्जामिनेशन सिटी आज वेबसाइट पर जारी कर दी गई है। तो वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सारे रीजन की आप एग्जाम सिटी कैसे देखेंगे और उसके बाद एडमिट कार्ड आप कैसे डाउनलोड करेंगे। पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में समझाया जाएगा, इसलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि एग्जाम सिटी आपको किस प्रकार से चेक करनी है। तो आपको बता दें, एग्जाम सिटी देखने के लिए आपको गूगल क्रोम या अन्य कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहां पर आपको सर्च करना है Education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है, तो आपको सर्च करना है Education India live dot com. आपको ये गूगल में लिखना है और फिर सर्च कर देना है Education India live dot com. Search करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक नया पेज आएगा। यहां पर जो सबसे ऊपर वेबसाइट देखने को मिल रही है, इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट को ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक नया पेज आएगा। यहां पर आपको थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप थोड़ा सा नीचे की ओर आएंगे तो यहां पर आप देख पाएंगे, यहां से डाउनलोड करें एसएससी सीजीएल का एडमिट कार्ड। इस लिंक पर आपको क्लिक करना है और इस पोस्ट को आपको ओपन कर लेना है। पोस्ट को ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल कर लेना है। अब आप डायरेक्ट लिंक का एक सेक्शन देख पाएंगे। इधर रीजन का नाम हमने लिख दिया है और उसके साइड में ही हमने लिंक दे दिए हैं। अगर आपको नहीं पता कि आपका राज्य किस रीजन में आता है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर हमने नीचे बता दिया है कि कौन सा राज्य किस रीजन के अंदर आता है, तो अपना राज्य आप देख लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप रीजन का नाम देख लीजिएगा और उसके बाद ऊपर आने के बाद आपको क्या करना है, अपने रीजन के सामने लिखे हुए क्लिक here पर आपको क्लिक करना है। क्लिक here पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको थोड़ा सा नीचे की ओर आना है और प्रोसीड नाउ पर क्लिक करना है। प्रोसीड नाउ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक नया पेज ओपन होगा।
अब आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे आना है, आपके सामने तीन ऑप्शन है। आप रजिस्ट्रेशन आईडी और डेट ऑफ बर्थ और इसके साथ ही select your first exam city करके भी अपना जो एग्जाम सिटी है उसे चेक कर सकते हैं। इसके अलावा रोल नंबर, रोल नंबर अभी तक आपको पता नहीं होंगे तो आपको क्या करना है, अगर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं पता है तो अपना नाम, फिर अपने पिताजी का नाम, फिर डेट ऑफ बर्थ और जो भी आपने एग्जाम सिटी फर्स्ट प्रेफरेंस के तौर पर डाली थी वो आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है। और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सर्च पर क्लिक कर देना है। सर्च पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एडमिशन सर्टिफिकेट स्टेटस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपकी बेसिक डिटेल देखने को मिल जाएगी, उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर और रोल नंबर आपको देखने को मिल जाएंगे। फिर नीचे आएंगे तो आपको एग्जाम डेट देखने को मिलेगी और आपको बता दें एग्जाम डेट से चार दिन पहले आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे, जो कि नीचे लिखा हुआ है। जैसा कि इनका एग्जाम तेरह तारीख को है तो ये अपना एडमिट कार्ड नौ तारीख को डाउनलोड कर सकते हैं। एग्जाम टाइम यहाँ पर दिया गया है, एग्जाम सिटी आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके साथ ही यहाँ पर स्टेटस में फॉर्म एक्सेप्टेड बता रहा है, अगर फॉर्म रिजेक्टेड बताता है तो आपको एग्जाम सिटी नहीं बताई जाएगी और आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया है। तो इस प्रकार से पूरी जानकारी थी कि किस प्रकार से आपको एग्जाम सिटी चेक करनी है। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।